स्वागत है आप सभी का class oxide CUET में। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे CBSE class 12 history chapter 1 beads bricks and bones MCQs। आपके CUET exam में जो हिस्ट्री डोमेन है उसके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले जो तीन पार्ट आई थी वहां 75 तक हमने देखा था, आज 76 MCQ से देखते हैं। Harappan people use same technique for making beads of different material. जो हड़प्पन पीपल थे वो जो बीड्स बनाते थे वो अलग-अलग तरह की जो मटेरियल से बीड बनाते थे, उसके लिए टेक्निक जो है वो सेम यूज करते थे। नहीं, रॉन्ग है ये, डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स यूज करते थे। Now some beads were moulded out of a paste made with copper powder. अब होता क्या था कि कुछ बीड्स, छोटे-छोटे ऐसे बीड्स को ज्वाइन करके बड़ा सा एक बीड बना दिया, तो इसके लिए ज्वाइन करने के लिए कॉपर की पाउडर को यूज किया जाता था। नहीं, कॉपर पाउडर नहीं, स्टेटाइट, जो स्टेटाइट नाम की जो स्टोन जो होती थी उस स्टोन की पाउडर को यूज करते थे, यानी कि ये वाली भी रॉन्ग हो गई। तो आपको तो इनकरेक्ट बताना है, तो दोनों ही इनकरेक्ट है, option, option C. 77 MCQ, steatite is very hard stone. Steatite कैसा स्टोन है? बहुत ही हार्ड स्टोन है। नहीं, हार्ड नहीं, बहुत ही सॉफ्ट स्टोन है। तभी तो इनसे क्या बनाते थे, तभी तो इनकी पेस्ट बनाते थे ज्वाइन करने के लिए बीड्स को, या फिर इनसे सील भी बनाते थे, है ना, सील बनाते थे स्टेटाइट स्टोन से, ठीक है। तो ये वाली भी, ये वाली गलत हो गई। Archaeologist know how steatite micro beads were made. देखो आर्कियोलॉजिस्ट लोगों को पता है कि ये स्टेटाइट से जो माइक्रो बीड्स, स्टेटाइट से छोटे-छोटे बीड्स बनाए जाते थे, ये कैसे बनाए जाते थे आर्कियोलॉजिस्ट को ये जानकारी है, ये पता है। नहीं, आज तक प्रॉपर नॉलेज नहीं है इसकी, ठीक है। तो ये वाली भी रॉन्ग है। तो करेक्ट कौन सा है? कोई भी करेक्ट नहीं है, option D. Specialised drills have been found at Chanhudaro and Lothal. तो हम लोग देखेंगे कुछ स्पेशल तरह की कुछ ड्रिल्स वगैरह मिली है, ये मिली है चानूदारो में एंड लोथल में मिली है, ठीक है, तो ये तो सही है। No drill have been found at Dholavira, ऐसी कोई भी ड्रिल जो है वो धोलावीरा में नहीं मिली है, नहीं धोलावीरा में भी मिली है, ठीक है, तो ये वाली गलत हो जाएगी, है ना, धोलावीरा में भी मिली है, तो करेक्ट बताना था only one. Nageshwar and Balakot both settlements are far from the coast. जो नागेश्वर है एंड हम लोग देखेंगे जो बालाकोट जो साइट जो है, ये देखेंगे ये कोस्टल एरिया से, समुद्र के जो तट है वहां से काफी दूर है, ठीक है, फार है। यहाँ क्या बोल रहे हैं, फार है, नहीं काफी नियर है, है ना, काफी नियर है, तो ये वाली गलत हो गई। They were specialised centre for making shell objects. और ये जो आप नाम देख रहे हो, नागेश्वर देख रहे हो या बालाकोट देख रहे हो, ये बहुत ही स्पेशल सेंटर थे जहां पे सेल से, है ना, जो सेल जो होती है, आपको पता है ना, ओशन में से सेल निकाली जाती है, ओशन या समुद्र में से, तो इन सेल के प्रोडक्ट बनाए जाते थे, तो ये ट्रू है, ठीक है, ये यस, ये सेंटर थे, तो करेक्ट बताना है only two, option B. Now MCQ 80, Find incorrect archaeologist, find incorrect बताना है आपको। तो यहाँ पे आप देखो क्या है, archaeologist believe that finished product such as beads from Chanhudaro and Lothal were taken to the large urban centre such as Mohenjodaro and Harappa. Archaeologist लोगों का यह मानना है कि ये चान्हूदारो लोथल में जो भी बीड्स बनाई जाती थी ना, तो इन बीड्स को लेके जाया जाता था कहां पे, मोहनजोदारो में, हड़प्पा में, क्योंकि ये जो मोहनजोदारो एंड हड़प्पा देख रहे हो ये बड़ी बड़ी सिटीज थी, अर्बन सेंटर्स थे, और चान्हूदारो लोथल जो था वो थोड़ा छोटा एरिया था, है ना। तो यहां से बीड्स वगैरह को ले जाते थे वहां पे सेल करने के लिए, बेचने के लिए। यस, ये ट्रू है। तो waste is one of the best indicator of craft, craft work. अगर हमें देखना है आर्कियोलॉजिस्ट लोग क्या करते थे बेसिकली, अगर एंशिएंट जो ये टाइम है, है ना, harappan civilisation के टाइम के में क्या क्या क्राफ्ट से वर्क होता था, किस तरह की क्राफ्ट बनाए जाते थे, तो इसको स्टडी करने के लिए वो लोग जो वेस्ट मटेरियल जो है, ये जो वेस्ट मटेरियल है उसको स्टडी करते हैं। यस, ये भी ट्रू है। तो इनकरेक्ट कौन सा है? कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, option D. MCQ 81, In order to identify center of craft production, archaeologists usually do not look for. तो देखो आर्कियोलॉजिस्ट लोगों को जब क्राफ्ट के बारे में जानकारी लेनी होती है ना कि क्राफ्ट कहाँ पे बनाए जाते होंगे, तो वो बहुत सारी चीजों के ऊपर ध्यान देते हैं कि जैसे देखो डायरेक्टली तो देखो harappan civilisation तो बहुत पुरानी है, है ना, तो डायरेक्ट तो प्रूफ मिलेगा नहीं, तो बहुत सारी इनडायरेक्ट तरीके से भी प्रूफ निकालने का ट्राई करते हैं। तो इस प्रोसेस में जो स्टोन के जो टुकड़े हैं, है ना, जो सेल है, जो सेल होल सेल है उसको देखते थे, कॉपर के टूल रिजेक्ट या वेस्ट मटेरियल जो है इसको देखते थे, ब्रिक्स नहीं देखते थे। ठीक है, तो यहाँ पे हम आंसर क्या हो जाएगा हमारी ब्रिक्स। ठीक है, ऑप्शन नंबर 3। नाउ अब देखो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, sometime large waste pieces were used to make smaller object. हम लोग देखते हैं कि कभी-कभी जो है ये देखो जो भी बात हो रही है ना, harappan civilisation की बात हो रही है, तो उस टाइम में हम लोग देखेंगे काफी लार्ज जो वेस्ट की पीस होती थी उनको यूज करके स्मॉलर ऑब्जेक्ट बना लिया जाता था। यस, ये ट्रू है। देखो आ, मान लो कि एक फॉर एग्जांपल कोई पर्सन मान लो वुड का काम करता है, लकड़ी का काम करता है, तो वो मान लो बेड बना रहा है, है ना, या फिर सोफा मान लो बना रहा है, है ना, तो वो सोफा या बेड वगैरह कुछ बना रहा है, अब वो वुड से बनाता है, अब थोड़ी बहुत वुड उसकी बच जाती है, तो वो तो क्या है एक तरह से वेस्ट है, लेकिन इस वेस्ट से वो हो सकता है कि छोटा सा एक टेबल जैसा बना ले बैठने के लिए, या कुछ ऐसा कुछ बना ले। ठीक है, मतलब जो वेस्ट वाला चीज है उसको भी यूज कर लेना, तो स्मॉलर प्रोजेक्ट कोई स्मॉलर सी ऑब्जेक्ट बनाने के लिए, तो यस ये ट्रू है, तो ये तो ट्रू है। No craft production was undertaken in large city such as Mohenjodaro and Harappa. Harappa में एंड मोहनजोदारो में हम लोग देखते हैं कि कोई भी किसी भी तरह की क्राफ्ट एक्टिविटी जो है वो नहीं होता था। ठीक है, कोई भी क्राफ्ट एक्टिविटी नहीं होती थी, ये गलत है, बिल्कुल होती थी। तो इनका बताना है कौन सा होगा, ऑप्शन बी ओनली 2।
MCQ 83, a variety of material was used for craft production. तो यस, क्राफ्ट बनाने के लिए तरह तरह के स्टोन को या फिर तरह तरह के स्टोन, अ, मेटल्स को यूज किया जाता था। तो यस, ये ट्रू है। क्ले को यूज करते थे। Local clay was also used for craft. Yes, clay को भी यूज किया जाता था क्राफ्ट बनाने के लिए और ये लोकली मिल जाती थी। यस, ये ट्रू है। For craft production, stone, timber, metal had to be procured from outside the alluvial plain. देखो ये हड़प्पन पीपल्स जो जहां पे रहते थे वहां से तो ये लोग अपना जो लोकल प्रोडक्ट है, लोकल जो रॉ मटेरियल है, इसको तो यूज करते ही थे क्राफ्ट बनाने के लिए। इसके साथ ही ये अफगानिस्तान से, साउथ इंडिया से और इवन दूसरे कंट्री से, ओमान से, वहां वहां तक जाकर के जो रॉ मटेरियल वहां से लेके आते थे और उनसे तरह तरह के प्रोडक्ट जो है ये बनाते थे। यस, ये भी ट्रू है। तो करेक्ट कौन सा हो जाएगा? दोनों ही करेक्ट है। तो यहाँ पे आ, हमारा कौन सा हो जाएगा? अच्छा, तीन ऑप्शन है, तीनों करेक्ट है, ऑल है ना, डी हो जाएगी। ठीक है, तीनों ही करेक्ट है। नाउ तो देखो यहाँ पे जैसे आप देखो क्ले यूज करते थे या फिर अलग-अलग मटेरियल यूज करते थे क्राफ्ट प्रोडक्शन के लिए, बिल्कुल सही बात है। नाउ नेक्स्ट बढ़ते हैं MCQ में। MCQ 84, Harappan civilization people used bullock cart as a mean of transporting goods and people across the land routes. तो लैंड रूट में एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए ये लोग क्या यूज करते थे? बुलॉक कार्ट यूज करते थे। यस, ये ट्रू है। दूसरा statement, they use riverine routes along the Indus and their tributaries. तो सिर्फ लैंड रूट नहीं, इवन ये रिवर को भी यूज करते थे। रिवर में भी बोट वगैरह से ट्रैवल करते थे, इंडस नदी में, इंडस रिवर में या फिर उसकी जो ट्रिब्यूटरीज रिवर है वहां पे। यस, तो ये भी ट्रू है। Coastal routes were probably not used by them. वो लोग कोस्टल एरियाज को यूज नहीं करते थे। नहीं, ये गलत है बिल्कुल। वो लोग जो है ना ओशन वगैरह में भी जाते थे, कोस्टल रूट्स को भी यूज करते थे, है ना, ओशन में भी जो है अपने शिप वगैरह को लेके जाते थे वो। तो ये वाली तो गलत हो जाएगी। तो हम लोग देखेंगे कि करेक्ट कौन सा है, 1 and 2, option, option A. Now MCQ 85, Harappan procured salt from. तो हड़प्पन जो पीपल्स थे इनको सेल कहां से मिलता था? तो आप देखो नागेश्वर, हाँ, बालाकोट, हाँ, क्योंकि ये समुद्र के किनारे के एरिया है। मोहनजोदाड़ो से नहीं मिलती थी, ठीक है, तो वहां से नहीं मिलती थी। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? 1 2, option A. Next, Shatughai was important source of lapis lazuli. तो यस, ये जो सत्तुघाई नाम की जो ये प्लेस जो है ये कहाँ थी? ये थी अफगानिस्तान में, है ना, अफगानिस्तान, है ना, अफगानिस्तान में। और यहां से ये जो एक स्टोन है, ठीक है, ये लैपिस लेजुली जो स्टोन है ये क्या है? कि स्टोन है, ठीक है, स्टोन लेके आया जाता था। यस, ये ट्रू है। ये रेड कलर की स्टोन है, रेड नहीं, ये ब्लू कलर की स्टोन है, ब्लू कलर की स्टोन है, ठीक है, तो ये वाली तो गलत हो गई। It was apparently very highly valued. Yes, काफी महंगी चीज थी, काफी प्रीसियस थी, सही बात है। तो सही कौन सा है, करेक्ट कौन सा है? 1 and 3, option, option A, 1 and 3।
नाउ MCQ 87, देखो आपके CUET exam में ना इस तरह के क्वेश्चंस काफी आने वाले हैं, तो आपको बहुत डीपली NCERT को स्टडी करना होगा ताकि CUET exam में आप प्रॉपर तरीके से ये जो beads bricks and bones chapter है इसके MCQ का आंसर आप कर पाओ। Bharuch was important source of carnelian. देखो भरूच जो प्लेस जो है यहां से भी एक स्टोन आता था, है ना, जो कैनलिन जो स्टोन जो है ये यहां से आता था, तो ये तो ये तो सही बात है, करेक्ट है। ये राजस्थान में नहीं, राजस्थान नहीं, ये है गुजरात में, है ना, ये है गुजरात में, ठीक है, तो ये वाली तो गलत हो गई। Steatite was available in South Gujarat and North Rajasthan. तो हम लोग ये देखेंगे कि स्टेटाइट जो है ये साउथ गुजरात में एंड नॉर्थ राजस्थान में था। नहीं, देखो राजस्थान का पोजीशन कुछ ऐसा है, राजस्थान के नीचे है गुजरात, ऊपर वाला क्या है राजस्थान, नीचे वाला क्या है गुजरात। तो राजस्थान के साउथ वाला एरिया और गुजरात का नॉर्थ वाला एरिया, यहां से स्टेटाइट लाया जाता था। स्टेटाइट कहां से लाते थे? गुजरात का नॉर्थ, ये साउथ नहीं होगा, गुजरात का नॉर्थ और राजस्थान का साउथ, यानी कि ये वाली गलत हो गई ना, तो आपके दोनों गलत हो गए। तो यहाँ पे अच्छा, यहाँ आप, यहाँ पे ना करेक्ट नहीं, यहाँ पे आपको इनकरेक्ट फाइंड करना है, ठीक है, इनकरेक्ट। तो इनकरेक्ट कौन सा हो जाएगा? टू एंड थ्री, है ना, two and three, option number option C. Next incorrect बताना है आपको। Khetri region of Rajasthan was important source of lapis lazuli. नहीं, अभी तो देखा लैपिस लेजुली हम लोग कहां से लाते थे? वहां हड़प्पन पीपल्स जो थे वो लाते थे अफगानिस्तान से। ये खेतरी वाली एरिया से तो कॉपर लेके आते थे, कॉपर, ठीक है, तो ये वाली तो गलत हो गई। Harappan people used to get gold from South India, हाँ गोल्ड साउथ इंडिया से लाते थे। तो आपको इनकरेक्ट बताना है कौन सा है, सिर्फ फर्स्ट वाला है, तो ओनली वन है ना। ये राजस्थान का जो खेतरी माइन जो है वहां से क्या लाते थे, वहां से लाते थे कॉपर, ठीक है। नेक्स्ट MCQ 89 देखो, ये असर्शन रीजन वाला है। Archaeologist have found Harappan artifacts in far areas. तो आर्कियोलॉजिस्ट जो है उनको हड़प्पन जो आर्टिफैक्ट्स वगैरह जो भी है ये काफी दूर दूर के एरियाज में ये मिले हैं, ये सही बात है। रीजन इसका क्या है कि हड़प्पन पीपल्स जो थे ये काफी दूर एरिया में जाते थे, डिस्टेंस एरिया में जाते थे, ठीक है, मेटल्स के लिए, स्टोन्स के लिए, ट्रेड करने के लिए, ये भी सही है। अब बिल्कुल ये दूर दूर में जाते थे और फिर वहां पे जो भी अपने आर्टिफैक्ट्स वगैरह को एक्सचेंज करते थे या सेल करते थे, इससे हमें क्या है कि ये इवन मेसोपोटामिया तक जा करके जो है हड़प्पन आर्टिफैक्ट्स वगैरह जो है वो मिले हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा आंसर, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट MCQ, ये भी देखो असर्शन रीजन है। Both Omani copper and Harappan artifacts have common origin. हम लोग ये देखते हैं कि जो ओमान में जो कॉपर की जो ओमान जो कंट्री है, एक कंट्री है ओमान, तो ओमान में जो कॉपर जो है और हड़प्पन में जो भी आर्टिफैक्ट्स मिले हैं इनका कॉमन ओरिजिन है। यस, ये ट्रू है।
ओमान की जो कॉपर है एंड हड़प्पन आर्टिफैक्ट्स है, इनमें जो है निकल के ट्रेस मिले। देखो कहा यह जाता है कि हड़प्पन पीपल्स ना ओमान नाम की जो प्लेस है, क्या नाम है, ओमान, ओमान से कॉपर लेके आते थे, ओमान से भी कॉपर लेके आते थे। तो ओमान से जो कॉपर लाया जाता था उस कॉपर में थोड़ा बहुत ना निकल होता था, थोड़ा बहुत निकल होता था, ठीक है। तो ओमान से जो कॉपर लेके आते थे ये हड़प्पन पीपल्स, वहां उस ओमान की कॉपर में थोड़ी बहुत निकल होती थी। तो यानी फिर उसी से जब प्रोडक्ट बनाते थे तो हम लोग ये बोल सकते हैं ना कि हड़प्पन जो प्रोडक्ट बहुत सारे आर्टिफैक्ट्स बने हैं ये ओमान से लाए गए कॉपर से बना है, तो इसलिए बोल रहे हैं कि यहाँ पे कॉमन ओरिजिन है, सही बात है ये, ठीक है। और यहाँ पे ट्रेसेस भी मिले हैं तो इसी के बेसिस पे हम लोग ये बोल सकते हैं सही है, ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है answer. Now next, many pottery found in Khetri area were distinctive non Harappan pottery. देखो हड़प्पन जो पॉटरी थी, हड़प्पन जो एरिया थी, सिविलाइजेशन जो थी, इसमें जिस डिजाइन की पॉटरी बनाई जाती थी, इससे थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का पॉटरी हमें मिला है खेतरी माइन में, खेतरी एरिया में, ठीक है। तो यस ये ट्रू है। जो आर्कियोलॉजिस्ट है, क्योंकि ये थोड़ा सा स्पेशल था, तो आर्कियोलॉजिस्ट जो है इस एरिया को क्या बोल देते हैं, गणेश्वर जोधपुरा कल्चर बोल देते हैं इसके लिए, ये भी सही है। आर्कियोलॉजिस्ट बिलीव करते हैं it is possible that inhabitants of this Khetri region supplied gold to Harappan. ये माना जाता है कि जो खेतरी एरिया के जो लोग जो थे ये हड़प्पन पीपल्स को क्या करते थे, सप्लाई, गोल्ड सप्लाई करते थे। गोल्ड नहीं कॉपर, अभी तो बताया कॉपर। गोल्ड तो लाते थे कहां से, साउथ इंडिया से, साउथ इंडिया से गोल्ड लाते थे, तो ये तो गलत हो गई ना। तो करेक्ट कौन सा है, one and two, option A. Next MCQ, Recent archaeological find suggest that copper was also probably bought from। तो मैंने अभी आपको बताया कि हड़प्पन पीपल्स जो थे वो ओमान से कॉपर लेके आते थे, है ना। कहां से कॉपर लाते थे, ओमान से कॉपर लेके आते थे, ठीक है। नाउ ओमान कहां पे है, तो ओमान आप देखोगे जो ओमान जो है इसका आपके बुक में एक मैप दिया है, है ना। देखोगे आप जो अरेबियन पेनिनसुला जो है उसका एक मैप दिया गया है, और उस मैप में यहाँ एक कंट्री है, यहाँ एक कंट्री, इस तरह से दो कंट्री है, है ना। आप मैप में देखोगे इधर में क्या है, इंडियन ओशन है, ठीक है, इधर में रेड सी करके ऐसे है। चलो एक काम करो, इसका आंसर चलो आप कमेंट करके बताओ मुझे। चलो मैं एक काम करता हूं, मैं दो ऑप्शन को छाट देता हूं, दो ऑप्शन हटा देता हूं। तो यहाँ पे north eastern tip of Arabian peninsula option क्या है, फिर भी south eastern tip of African peninsula नहीं, ये ऑप्शन बी नहीं होगा, अफ्रीका है ये। और ऑप्शन डी भी नहीं होगा, यहां भी अफ्रीका बोल रहा है। ए एंड सी में से कोई एक होगा। चलो आप कमेंट करके मुझे बताओ, ए एंड सी में से कोई एक होगा, ये आप कमेंट करके बताओ मुझे, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। A distinctive type of vessel, a large Harappan jar coated with thick layer of black clay has been found at.
देखो हम लोग ये देखते हैं कि ओमान जो है, ओमान में एक बड़ा सा जो है ना एक पॉट मिला है, जार मिला है, है ना, एक बड़ा सा जो है वो एक जार मिला है। ये कैसा जार था? यह ये जार को देख के लगता है कि ये हड़प्पन पीपल्स ने बनाया होगा, क्योंकि डिजाइन पैटर्न वगैरह वैसा था, ठीक है। और इसके ऊपर ना ब्लैक कलर की क्ले लगाई हुई थी, तो ये कहां से मिला है? तो ओमान में मिला है, ठीक है। मे बी हड़प्पा के लोग जब जाते होंगे ओमान में अपने कोई प्रोडक्ट को बेचने के लिए, तो वो लोग अपने हाथ में तो लेके जाएंगे नहीं, है ना, कुछ उस समय तो कुछ सूटकेस वगैरह ऐसा कुछ तो था नहीं, तो इस तरह के जो है वेसल्स वगैरह में लेके जाते होंगे, और जो प्रोडक्ट होगा उसको बेच दिया होगा, और बाद में वो जो वेसल जो है वो वहीं छूट गया होगा, हो सकता है ऐसा, ठीक है। देखो हम लोग गेस कर सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं इस चीज के बारे में। नेक्स्ट देखते हैं MCQ 95, Mesopotamian text refer to region called Magan from where they imported import copper. Archaeologist believe that this was. देखो जो आर्कियोलॉजिस्ट जो है ये ये मानते हैं कि ये मेसोपोटामिया, देखो मेसोपोटामिया एक दूसरा एक सिविलाइजेशन था, एक दूसरी सिविलाइजेशन थी, ठीक है। तो मेसोपोटामिया के जो लोग थे ना वो एक जगह से कॉपर लेके आते थे, इंपोर्ट करते थे अपने कंट्री में, अपने सिविलाइजेशन वाली एरिया में कॉपर लेके आते थे। वो एरिया को वो लोग ना मागन बोलते थे, M M A G N, Magan. तो ये मगन जो है ये कौन सा एरिया है, ठीक है, तो ये ये लोग यूज करते थे ओमान के लिए, ओमान को ये लोग बोलते थे मगन, ठीक है, ओमान को बोलते थे मगन, ठीक है। हड़प्पा वाली एरिया जो थी ना, हड़प्पा सिविलाइजेशन वाली जो एरिया थी, इसको बोलते थे मेलुहा। मेलुहा नाम अच्छा है, मेलुहा। नेक्स्ट फाइंड इनकरेक्ट, आपको इनकरेक्ट बताना है यहाँ पे। Dice have been found from Harappan culture sites, yes true है, बिल्कुल डाइस मिली है। There is no evidence that weight were used by Harappan people, कोई ऐसा एविडेंस नहीं है कि वेट जो है ना, सामान को मेजर करने के लिए जो वेट यूज करते हैं, ऐसी कोई वेट जो है हड़प्पन पीपल यूज करते हैं, इसका कोई प्रूफ नहीं मिला, कोई एविडेंस नहीं मिला। नहीं, ये गलत है, बिल्कुल मिला है हमें। तो इनकरेक्ट कौन सा है? Only two, option B. Next MCQ देखो, Mesopotamian text refer to a place called Meluhha. ये कौन सा? अभी जस्ट मैंने बताया, हड़प्पा वाली रीजन को बोलते थे ना मेलुहा, ठीक है, तो मेलुहा बोलते थे मेसोपोटामिया के लोग हड़प्पन एरियाज को, ठीक है, हड़प्पन जो पीपल्स जो थे, जो रीजन जो था उसे। MCQ 98, according to Mesopotamian text probably Dilmun refer to. अब ये लोग डिलमुन किसको बुलाते थे, है ना, अच्छा अच्छा नाम है, मगन बुलाते थे, मगन बुलाते थे किसको? ओमान को। मेलुहा बुलाते थे, मेलुहा ये हड़प्पा पीपल वाले, हड़प्पन जो रीजन था ना हड़प्पा, ये वाली एरिया को। और डिलमुन बुलाते थे ये लोग जो एक आइलैंड है, बहरीन नाम की जो आइलैंड है, ये बहरीन आइलैंड जो है, इसकी आइलैंड को वो लोग जो है बुलाते थे डिलमुन। अच्छा एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछूं क्या मैं आपको, हिस्ट्री से बाहर है बट आप थोड़ा ट्राई करो इसका। बहरीन की कैपिटल क्या है आपको पता है? बहरीन की कैपिटल क्या है पता है तो कमेंट करके बताओ आप मुझे।
MCQ 99, 99 पे आ गए हम लोग, है ना। तो according to some archaeologist the word Haja bird, Mesopotamia जो पीपल्स जो थे, मेसोपोटामिया की जो बहुत सारी स्टोरीज वगैरह है, वहां पे हम लोग देखें मिथ जो है उसमें हाजा बर्ड यूज करते थे। तो कौन सा बर्ड को बोलते थे haja bird? Crow, vulture, humming bird, peacock. Correct answer है पीकॉक। करेक्ट आंसर है पीकॉक। पीकॉक को बोलते थे हाजा बर्ड। और हमारा 100 नंबर MCQ आ गया है ना, 100 नंबर MCQ आपकी beads bricks and bones chapter से आ गई, class 12 history chapter 1 आपके CUET exam के लिए बहुत दमदार MCQ है ये। 100 में खत्म नहीं होगा ये, मैं इसके बाद और 50 से ज्यादा अप्रॉक्स 60 और लेके आऊंगा। इस चैप्टर का आप देखोगे 160 के आसपास MCQ हम लोग जो है देखेंगे। और सिर्फ इस चैप्टर का नहीं, आने वाले जितने भी चैप्टर्स है सभी का आप देखोगे 150, 200 इतने नंबर में MCQ मैं लेके आऊंगा। देखते हैं इस क्वेश्चन को। According to archaeologists, the Mesopotamian people import carnelian, lapis lazuli and variety of wood from Meluha. जो मेसोपोटामिया के जो लोग थे वो कार्नेलियन, लैपिस लाजुली और इस तरह की चीजें जो है वो मेलुहा रीजन से इंपोर्ट करते थे। यस, ये ट्रू है। एंड कॉपर एंड गोल्ड जो है वो इंपोर्ट किया जाता था मेसोपोटामिया में, कहां से? मेलुहा से। नहीं, मेलुहा वाले तो कॉपर कहां से लाते थे? कॉपर लाते थे कहां से? मगन, है ना, मगन, M A G A N, मगन किसको बोलते थे? ओमान को। तो ये वाली तो गलत हो गई। तो हमारा करेक्ट कौन सा है? ओनली वन, ओनली वन हमारा करेक्ट है। तो देखो यहाँ पे हमारा ये MCQ का ये वाला वीडियो जो है एंड होता है। कोई भी डाउट इंक्वायरी हो, मेरा टेलीग्राम, Facebook, Instagram का लिंक गिवन है, वहां जुड़ के डायरेक्टली मुझसे बात कर सकते हो, ठीक है, डायरेक्टली मुझसे बात कर सकते हो, अपने डाउट को क्लियर करवा सकते हो। तो इस वीडियो में हम लोगों ने 100 MCQ तक किया। मैं नेक्स्ट और MCQ लेके आऊंगा आपकी beads bricks and bones chapter की। तब तक के लिए थैंक यू।